नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। श्री राम मंदिर भूमि पूजन का पहला निमंत्रण पत्र इकबाल अंसारी को भेजा गया। 5 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भगवान श्री राम के मंदिर का भूमि पूजन करेंगे और मंदिर निर्माण के लिए पहली ईंट रखेंगे। इस कार्यक्रम के लिए निमंत्रण पत्र भेजा जा रहा है। कार्यक्रम का पहला निमंत्रण पत्र अयोध्या विवाद के एक वादी इकबाल अंसारी को भेजा गया है। आपको बता दें कि निमंत्रण पत्र मिलने के बाद इकबाल अंसारी ने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि यह भगवान राम की इच्छा है, जिसके कारण मुझे पहला निमंत्रण पत्र मिला। आपको फलदार पौधे से आत्मनिर्भर होंगे किसान मंत्री। झारखंड सरकार द्वारा प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने व जिले को हरा भरा बनाने के लिए बिरसा हरित ग्राम नाम महत्वाकांक्षी योजना शुरू की गई है। इसके तहत सभी जिले में पौधारोपण किया जा रहा है। आपको बता दें कि इसी क्रम में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने पौधारोपण किया और बताया कि पौधारोपण का मुख्य उद्देश्य किसानों को आत्मनिर्भर बनाना है। कहा कि पौधारोपण से कई फायदे हैं। इसके तत्काल लोगों को रोजगार तो मिलेगा ही, भविष्य में फल होने पर उसे बेचकर आर्थिक समृद्धि भी लाई जा सकती है। स्कूलों में नामांकन का जिम्मा डीईओ को। राज्य के जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षक स्कूलों में छात्र छात्राओं का नामांकन सुनिश्चित कराएंगे। उन्हें तय करना होगा कि संक्रमण और लॉकडाउन की वजह से बंद पड़े स्कूलों में बच्चों का ड्रॉप आउट न हो और न ही पढ़ाई छूटे। इसके लिए सभी बच्चों का नामांकन होना चाहिए। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव राहुल शर्मा ने इसके लिए सभी क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक को निर्देश दिया है। झारखंड में आज सात सौ इक्यावन नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम चार सौ उनचास, रांची एक सौ तीस, खूंटी बानवे, हजारीबाग नब्बे, रामगढ़ चौवन, जामताड़ा इकतालीस, पश्चिमी सिंहभूम अड़तीस, साहेबगंज चौंतीस, लातेहार इकतीस, सरायकेला सत्ताईस, गुमला तेईस, पाकुड़ बारह, देवघर नौ, बोकारो व पलामू से आठ आठ, धनबाद चार, लातेहार से एक संक्रमित मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या तेरह हज़ार छः सौ तैंतीस है, जबकि सैंतालीस सौ चौरानवे लोग स्वस्थ हुए और एक सौ पच्चीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या अठारह लाख पचपन हज़ार तीन सौ इकतीस है, जबकि बारह लाख तीस हज़ार चार सौ चालीस लोग स्वस्थ हुए और अड़तीस हज़ार नौ सौ इकहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस पचास हज़ार चार सौ अट्ठासी मिले हैं, जबकि तैंतालीस हज़ार सत्तर लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ छः की मृत्यु हुई है। एक्टिव केस रांची अठारह सौ दो, पूर्वी सिंहभूम सोलह सौ पैंतालीस, धनबाद चार सौ तिहत्तर, हजारीबाग चार सौ तीस, देवघर चार सौ तेईस, कोडरमा तीन सौ अड़तालीस, रामगढ़ तीन सौ उनतीस, गिरिडीह तीन सौ दस, गढ़वा दो सौ छियानवे, पलामू दो सौ तिरानवे, गुमला दो सौ अठहत्तर, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ छियालीस, चतरा दो सौ ग्यारह, लातेहार एक सौ अंठानवे, सरायकेला एक सौ चौरासी, पाकुड़ एक सौ सतहत्तर, साहेबगंज एक सौ सतहत्तर, सिमडेगा एक सौ चौंसठ, खूंटी एक सौ तिरसठ, बोकारो एक सौ अड़तालीस, गोड्डा एक सौ उनचालीस, लोहरदगा एक सौ पच्चीस, दुमका चौरासी, जामताड़ा से अस्सी मरीज एक्टिव हैं।
चार सौ छियासी करोड़ मत्स्य बीज का किसानों के बीच वितरण। मत्स्य विभाग इस वर्ष चार सौ छियासी करोड़ मत्स्य बीज का उत्पादन करेगा। विभागीय प्रक्षेत्रों में 25 तथा निजी तालाबों में चार सौ इकसठ करोड़ मत्स्य बीज का उत्पादन होगा। विभागीय प्रक्षेत्रों में एक लाख बीज उत्पाद पर करीब नौ हज़ार रुपये खर्च होता है। इसमें से बीस करोड़ बीज दस हज़ार प्रति लाख की दर से बेचे जाएंगे। इससे दो करोड़ रुपए का राजस्व मिलेगा। शेष पाँच करोड़ मत्स्य बीज वैसे मत्स्य पालकों को दिए जाएंगे जो मत्स्य बीज नकद खरीदेंगे। जो मत्स्य पालक अस्सी हज़ार बीज खरीदेंगे उन्हें बीस हज़ार बीज शत प्रतिशत अनुदान पर दिया जाएगा। आपको बता दें कि इसके लिए कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग ने जिलावार लक्ष्य तय किया है कि इस वर्ष निजी व सरकारी तालाबों में 416 करोड़ मत्स्य बीज का उत्पादन किया जाए। पूर्वी सिंहभूम में कहर जारी, 36 घंटे में 11 की मौत। झारखंड के जमशेदपुर स्थित टाटा मेन हॉस्पिटल में 36 घंटे के भीतर वायरस से संक्रमित 11 लोगों की मौत हो गई है। आपको बता दें कि सोमवार को दोपहर तक पाँच लोगों की मौत हो चुकी थी। इससे पहले स्वास्थ्य विभाग के बुलेटिन में बताया गया था कि रविवार देर रात इसी अस्पताल से छः लोगों की मौत हो गई है। झारखंड के छह जिलों में संक्रमण से हाहाकार। झारखंड में कोरोना वायरस से हाहाकार मचा हुआ है। दिन प्रतिदिन कोरोना के नए मामले में तेजी देखी जा रही है। आपको बता दें कि झारखंड स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताज़ा अपडेट के मुताबिक झारखंड के छह जिलों में कोरोना सबसे ज़्यादा उग रहा है। इन जिलों में जमशेदपुर, रांची, धनबाद, हजारीबाग, सिमडेगा और कोडरमा सम्मिलित है। देवघर में बाबा बैद्यनाथ का कड़ी सुरक्षा के साथ हुआ दर्शन। सावन की आखिरी सोमवारी पर बाबा बैद्यनाथ का श्रद्धालुओं ने दर्शन किया। वीआईपी गेट से बाबा मंदिर प्रांगण में प्रवेश करने वाले श्रद्धालुओं का थर्मल स्कैनिंग की गई और मास्क नहीं पहनने वाले श्रद्धालुओं के बीच फेस मास्क भी बांटा गया। आपको बता दें कि सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन कराने के साथ साथ सुरक्षा में 300 से ज़्यादा पुलिस कर्मियों की ड्यूटी पर तैनात किए गए थे, जिसमें से कि 500 से अधिक श्रद्धालुओं ने पूजा अर्चना की। 5 अगस्त भूमि पूजन को शराब व मांस की दुकानें बंद कराने की मांग। 5 अगस्त को अयोध्या में श्री राम मंदिर का शिलान्यास होगा। इन दिन राजधानी रांची राममय होगी। रंग बिरंगे बल्लों से रांची जगमग होगी। पूरी राजधानी को महावीर झंडे से सजाया जाएगा। लॉकडाउन को देखते हुए गाइडलाइन का पालन करते हुए दीपोत्सव मनाए जाएंगे। ऐसे में राज्य सरकार से इन दिन शराब व मांस की दुकानें बंद कराने की मांग की गई है। पुलिसकर्मी पी रहे गाड़ी धोने का पानी, जांच का आदेश। कोरोना ड्यूटी में लगे सैकड़ों जवान के सेहत के प्रति अब अतिरिक्त सजग की जागरूकता है तो राजधानी रांची में उनकी सेहत से खिलवाड़ हो रही है। आपको बता दें कि पानी के जार में वाहन धोने में इस्तेमाल होने वाली पानी भरकर अलग अलग जगहों पर ड्यूटी में तैनात पुलिसकर्मियों को इसकी सप्लाई की जा रही है।
एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने बताया कि पुलिसकर्मियों को स्वच्छ पानी उपलब्ध कराने संबंधी आदेश निर्गत है। इसके लिए पुलिस केंद्र में आरओ भी लगा है। विशेष परिस्थिति में पैकेज ड्रिंकिंग वाटर भी सप्लाई होता है। उन्होंने एसएसपी ने बताया कि ग्रामीण एसपी को पूरे मामले की जांच कर रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया गया है। राजभवन में शहीदों की मूर्तियाँ होगी स्थापित। राज्यपाल रांची राजभवन स्थित मूर्ति गार्डन में शहीदों की मूर्ति स्थापित होगी। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने सोमवार को झारखंड के वीर शहीदों की मूर्तियाँ के स्थापना हेतु शिलान्यास किया। संपूर्ण लॉकडाउन नहीं होगा वित्त मंत्री। झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन नहीं लगेगा, वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने यह बात कही है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सह वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि राज्य में संपूर्ण लॉकडाउन नहीं लगेगा। संपूर्ण लॉकडाउन से जिंदगी तो बच जाएगी, लेकिन जीविका खत्म हो जाएगी। रक्षाबंधन के त्यौहार पर राज्य विश्वविद्यालय के अलग अलग महाविद्यालयों में सेवा देने वाली घंटी आधारित संविदा प्रधानाध्यापक बहनों ने राज्य के मुख्यमंत्री hemant soren को खुला पत्र लिखा। महिला प्रोफेसर ने सीएम से मांग रखी है कि hemant soren भाई का फर्ज निभाते हुए समान कार्य के लिए समान वेतन और निश्चित वेतन प्रति माह देने की दिशा में शीघ्र निर्णय ले। रांची लोकमान्य तिलक पुराने समय पर चलेगी। बोकारो और गोमो होकर चलने वाली रांची लोकमान्य तिलक मुंबई साप्ताहिक एक्सप्रेस इन दिनों रेलवे स्टेशनों से नहीं छीनेगी। आपको बता दें कि रांची लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस हावड़ा मुंबई मेल का साप्ताहिक विकल्प है। हावड़ा मुंबई मेल धनबाद गोमो रेल मार्ग पर मुंबई की इकलौती ट्रेन है। आपको बता दें कि इस ट्रेन के विकल्प के तौर पर काफ़ी संख्या में लोग रांची लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस से सफ़र करते हैं। रूट में बदलाव नहीं होने से यात्रियों की सुविधा बरकरार रहेगी। रक्षाबंधन का त्यौहार हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। राज्य में शांति व उल्लास के साथ रक्षाबंधन का त्यौहार संपन्न हुआ। बहनों ने अपने भाई के कलाई पर दीर्घायु की कामना करने के साथ रक्षा सूत्र बांधा। बहनों ने सुबह से ही अपने भाइयों को पौराणिक रीति रिवाजों के साथ रक्षाबंधन का त्यौहार धूमधाम के साथ मनाया। शराब की बिक्री घटी, खपत पर उत्पाद कर लेने की मांग। कोरोना संकट काल में शराब की बिक्री प्रभावित हो रही है। शराब उठाव का दबाव है, लेकिन खपत नहीं होने से दुकानदारों में स्टॉक बढ़ता जा रहा है। झारखंड खुदरा शराब विक्रेता संघ ने उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के मंत्री व सचिव को कारोबारों में आ रही दिक्कतों से अवगत कराया है। उन्होंने मांग की है कि शराब की जितनी खपत है उतनी ही लेने की अनुमति दे और खपत पर ही उत्पाद कर का निर्धारण किया जाए।
हरमू विद्युत सौदागृह के दोनों बर्नर से अंतिम संस्कार किया गया। संक्रमण से मरने वाले संक्रमितों का अंतिम संस्कार जिला प्रशासन द्वारा अब तक हरमू मुक्तिधाम स्थित विद्युत शवदाह गृह में एक बर्नर से किया जा रहा था। एक बर्नर से प्रतिदिन यहां चार सौ का दाह संस्कार हो रहा था, लेकिन हाल के दिनों में मृतकों की संख्या बढ़ने से अंतिम संस्कार में जिला प्रशासन को काफ़ी परेशानी आ रही थी। इसके बाद प्रशासन ने मारवाड़ी सहायक समिति के साथ मिलकर इसे अपग्रेड करने का कार्य शुरू कर दिया। आपको बता दें कि जहां एक बर्नर से शवों का अंतिम संस्कार किया जा रहा था, वहां अब दोनों ही बर्नर से अंतिम संस्कार किया जा रहा है। भूमि पूजन के दिन पच्चीस हजार से अधिक दीप जलाएगा विश्व हिंदू परिषद रांची। श्री राम जन्मभूमि अयोध्या के भूमि पूजन को लेकर सोमवार को विश्व हिंदू परिषद रांची महानगर की बैठक प्रांत कार्यालय में हुई, जिसकी अध्यक्षता महानगर अध्यक्ष प्रवीण लोहिया ने की। बैठक में उपस्थित अध्यक्ष ने आगामी पाँच अगस्त को होने वाली भूमि पूजन की सभी रांचीवासियों को हार्दिक शुभकामना दी। विश्व हिंदू परिषद रांची महानगर के अध्यक्ष ने बताया कि पूरे रांची शहर में श्री राम जन्मभूमि पूजन के अवसर पर 500 से अधिक होर्डिंग एवं बैनर लगाए जा रहे हैं। साथ ही साथ शहर में पच्चीस हजार से अधिक दीप जलाए जाएंगे। खूंटी वन विभाग ने दो लाख की अवैध लकड़ी किया जब्त। खूंटी वन विभाग के कर्मचारियों ने सोमवार को रनिया बाजार टांड़ के निकट अवैध लकड़ी लदे एक ट्रक को जब्त किया। जब्त ट्रक में साल लकड़ी के तिरपन बोटे लदे हुए थे। वन प्रमंडल पदाधिकारी निरंजन प्रसाद देव ने बताया कि उन्हें गुप्त सूचना मिली थी कि एक ट्रक में अवैध लकड़ी से लाई जा रही है। नेतरहाट आवासीय विद्यालय में सीबीएसई बोर्ड की होगी पढ़ाई, तीस सितंबर तक भरे फॉर्म। राज्य के सबसे प्रतिष्ठित सरकारी स्कूल नेतरहाट आवासीय विद्यालय में सीबीएसई से संबद्धता मिलने के बाद इस बोर्ड के पैटर्न पर पढ़ाई शुरू हो चुकी है। आपको बता दें कि सत्र बीस इक्कीस में कक्षा छः में नामांकन होने वाले छात्र शुरू से ही सीबीएसई के पैटर्न पर पढ़ाई करेंगे। स्वस्थ होकर लौटे पुलिसकर्मियों को मिलेगा पौष्टिक आहार। रांची जिला पुलिस के संक्रमित मरीजों का बेहतर से बेहतर उपचार कराया जाएगा। स्वस्थ होने पर क्वारंटाइन के दौरान उन्हें हर तरह के पौष्टिक आहार भी दिए जाएंगे ताकि वे जल्द से जल्द शारीरिक रूप से स्वस्थ हों। ये बातें पुलिस अधीक्षक मोहम्मद अरसी ने कही। वे सोमवार को सरायकेला नगर पंचायत स्थित रैन बसेरा का निरीक्षण कर रहे थे। रैन बसेरा में चांडिला थाना के पैंतीस पुलिसकर्मियों को कोरोना संक्रमण से स्वस्थ होने के बाद चौदह दिनों के लिए क्वारंटाइन में रखा गया है। विशेष जांच अभियान में सैंतालीस हज़ार पाँच सौ इकतीस लिए गए सैंपल। राज्य के सभी जिलों में इकतीस जुलाई से शुरू किया गया विशेष जांच अभियान रविवार को समाप्त हो गया है। आपको बता दें कि अभियान के दौरान संकलित नमूनों की जांच की जा रही है, लेकिन अब तक एंटीजन टेस्ट के जो रिपोर्ट मिले हैं वह राहत देने वाली है। पिछले तीन दिनों में राज्य भर में एंटीजन से बाईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस नमूनों की जांच हो गई है, जिसमें सिर्फ आठ सौ उन्नीस लोग संक्रमित मिले हैं।
झारखंड पुलिस का अभियान सम्मान में पुलिस कर्मियों के समस्या का समाधान का आदेश। झारखंड पुलिस ने 60 दिनों तक अभियान सम्मान शुरू किया है। पुलिस सूत्रों ने सोमवार को यह जानकारी दी। आपको बता दें कि डीजीपी एमवी राव के आदेश पर राज्य भर के सिपाही, हवलदार और चतुर्थवर्गीय पुलिस कर्मियों की समस्याओं के समाधान के लिए अभियान सम्मान चल रहा है। अभियान सम्मान का तीसरा चरण एक अगस्त से लेकर 10 अगस्त तक चलेगा। राज्य भर के सिपाही, हवलदार और चतुर्थवर्गीय पुलिसकर्मियों की समस्याओं के समाधान के लिए डीआईजी कार्मिक अपना नंबर निन्यानवे पचपन निन्यानवे बाईस सत्तर जारी किए हैं। भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा के अध्यक्ष चुने गए। भारतीय जनता पार्टी प्रदेश कार्यालय में किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष पवन सिंह ने सोमवार को विधिवत पूजा अर्चना करके अपना पद ग्रहण किया। पदभार ग्रहण करते ही साहू ने प्रदेश के हेमंत सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि मुख्यमंत्री ने कृषि जन आशीर्वाद योजना को समाप्त कर किसानों के कमर को तोड़ दिया है। वहीं पूरे प्रदेश में किसानों को मिलने वाले खाद बीज की प्रचुर मात्रा में कालाबाजारी हो रही है, जिसे सरकार अविलंब रोकने अन्यथा संगठन पूरे प्रदेश में आंदोलन करेगी।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.